नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं Focus Study With Abhi में। तो आप सभी को मेरा जय गुरु। तो चलिए आज हम लोग सीरीज और पैरेलल कॉम्बिनेशन को कंटिन्यू करते हैं। नेक्स्ट हमारा यही टॉपिक है। इसमें आपको बहुत डिटेल चीज़ों को मैं समझाऊंगा, लेकिन सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि आप सीरीज कॉम्बिनेशन को और पैरेलल कॉम्बिनेशन को पकड़ पाएँ, यानी इन दोनों के बीच के डिफरेंस को समझ पाएँ। और जब तक इनके डिफरेंस को आप अगर नहीं समझेंगे तो तब तक आप ना अच्छे अच्छे सर्किट जो आपके बनेंगे वो एग्जाम के सर्किट आप नहीं बना पाएंगे विथ इन सेकेंड, ठीक है। और हम लोग कोशिश करेंगे कि विथ इन सेकेंड ही सारे क्वेश्चन का जवाब भी हम लोग दें। चलिए, लेकिन इससे पहले हमें बेसिक चीज़ों को एकदम जड़ से समझना है। आखिर ये चैप्टर क्या कह रहा है? सीरीज और पैरेलल कॉम्बिनेशन कहने का मतलब ये है कि आपके पास कोई दो एक वायर होगा, ठीक है। एक वायर ये हो गया और एक ये वायर हो गया। अब इसे हम जब जोड़ेंगे तो इसे जोड़ने के दो तरीके हैं। एक आपका सीरीज होगा, यानी सीरीज कॉम्बिनेशन के तरीके से हम लोग जोड़ेंगे, जिसे हिंदी में कहेंगे श्रेणी क्रम, ठीक है। और दूसरा जो तरीका होगा हमारे पास पैरेलल कॉम्बिनेशन का, ठीक है ना। पैरेलल कॉम्बिनेशन को हिंदी में कहेंगे समानांतर क्रम। इस दो तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं, इस वायर को जोड़ सकते हैं। अब इस दो तरीके से जो जोड़ने का तरीका है सीरीज का, तो आप जब सीरीज में जोड़ेंगे इन दोनों वायर को तो कैसा दिखेगा, देखिएगा। इस वायर को जब हम सीरीज कॉम्बिनेशन में जोड़ रहे होंगे इस प्रकार से, आपको इस प्रकार से दिखेगा। और जब हम इसको पैरेलल कॉम्बिनेशन में जोड़ेंगे जोड़ेंगे इस वायर को, तो आपको ये वायर इस प्रकार से दिखेगा, ठीक है। अब ये क्या कैसे हो रहा है, नहीं हो रहा है, इस पे आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। इस पे हम लोग अभी पूरा डिटेल चीज़ों को समझेंगे। तो ये आपका जो तार को हमने दो जोड़ दिया है सीरीज कॉम्बिनेशन में, यानी कि श्रेणी क्रम में, और इसे हमें जोड़ दिया है आपको समानांतर क्रम में, यानी कि पैरेलल कॉम्बिनेशन में। बाकी ये कैसे हुआ, क्या हुआ, ये होता क्या है, इस पे अब हम लोग डिटेल क्लास को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। एकदम बेसिक से एक एक चीज़ को समझेंगे और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको समझना कि आप श्रेणी क्रम और जो समानांतर क्रम कह रहे हैं इनके बीच का आप बाइफर्केशन या फिर डिफरेंस कैसे करेंगे। सबसे पहले सीरीज को स्टार्ट करते हैं और सीरीज को समझते हैं। हम लोग दो रजिस्टेंस को लेंगे, ठीक है। आपके पास दो रजिस्टेंस है, इस प्रकार से एक रजिस्टेंस हो गया जिसका आर वन वैल्यू है, और एक आपके पास वायर होगा जिसका रजिस्टेंस वैल्यू होगा are to, ठीक है। इसका ये एक किनारा है और इसका एक किनारा ये है, इसका भी एक किनारा ये और इसका एक किनारा ये है, जिसे नाम देंगे इसे ए बी का और इसे हम नाम देंगे पी क्यू का, ठीक है। सीरीज कॉम्बिनेशन कहने का मतलब ये है कि जब कोई एक रजिस्टर, यानी कि ये आपका एक रजिस्टर है, रजिस्टेंस है, दूसरा आपका ये रजिस्टर है, जब एक रजिस्टर का एक किनारा, ये क्या है, किनारा है, इंड है, और उसी किनारे के इंड से आपका दूसरा जो रजिस्टर है उसका एक इंड जब जुड़ेगा तो आप उसे कहेंगे कि ये सीरीज कॉम्बिनेशन में है। मतलब क्या मैंने कहा कि जैसे ये आपका एक रजिस्टर था, ठीक है, इस रजिस्टर का ये एक किनारा है, बी पॉइंट है, ये आर वन वैल्यू है, ये आपका ए पॉइंट है। अब मैंने क्या किया, ये रजिस्टर लाया और इसी बी पॉइंट से मैंने जोड़ दिया है इस प्रकार से, तो ये आपका क्यू पॉइंट हो गया और ये आपका पी पॉइंट है। तो ये देखिए इसके एंड से ही मैंने दूसरे रजिस्टर को क्या कर दिया है, जोड़ दिया। तो ये जो कॉम्बिनेशन कहलाता है, इस कॉम्बिनेशन को क्या कहते हैं, सीरीज कॉम्बिनेशन, या फिर इसे हम कहते हैं श्रेणी क्रम। अब जब भी सीरीज कॉम्बिनेशन की हम जब बात करेंगे ना, तो इसमें आपको एक चीज ये ध्यान रखना है क्या, कि जो आपका पहला जो रजिस्टर था इसकी वैल्यू कितनी थी, इसकी लंबाई L थी, और दूसरा रजिस्टर इसकी भी वैल्यू अगर हम लोग लेते हैं L, लेकिन जब इन दोनों रजिस्टर को आपने जोड़ दिया तो इसकी लेंथ अगर आप देखेंगे तो कितना हो गया, 2L हो गया। मतलब ये कि सीरीज कॉम्बिनेशन में एक आप ऐसे भी पहचान सकते हैं कि इसकी लेंथ क्या हो जाएगी, आपकी बढ़ जाएगी, यानी कि इंक्रीज हो जाएगी। अब आपने क्या पढ़ा, इसको मैं पूरा हटा रहा हूं, समराइज करूंगा, अब आप चीजों को अच्छे से समझ पाएंगे, ठीक है, कि मैंने अभी आपको क्या समझाया है, इसको आपको समझना जरूरी भी है। मैंने आपको क्या बतलाया, इसको ध्यान से सुनिएगा। मैंने सीरीज कॉम्बिनेशन में आपको कुछ नहीं बतलाया, मैंने बस सीरीज कॉम्बिनेशन में ये बोला कि जब आपका एक ये वायर है और आपके पास एक ये वायर है, इस वायर के एंड से दूसरे वायर को एंड से आपको आप क्या करेंगे, जब जोड़ देंगे तो इस क्रम को या फिर इस कॉम्बिनेशन को आप क्या कहेंगे, सीरीज कॉम्बिनेशन कहेंगे। और सबसे बेस्ट तरीका इसको पहचानने का क्या है कि इसकी लेंथ क्या होगी, आपकी इंक्रीज हो जाएगी। ये जो पहला रजिस्टर का जो लेंथ है ये आपका है और दूसरे रजिस्टर का जो ये लेंथ आपका ये है, लेकिन जब इनको आप सीरीज कॉम्बिनेशन में जोड़ दिए तो देखिए लेंथ कितना हो गया, अब आपका इतना हो गया, तो लेंथ क्या हो गया आपकी, इंक्रीज हो गई। चलिए ठीक है, अब आइए फ्रेश फिगर में चलते हैं और अब बहुत सारी पॉइंट को हम लोग नोट डाउन करते हैं। तो ये आपका एक रेजिस्टेंस था जिसकी वैल्यू हम लोग आर वन लिए हैं, ठीक है, इसका एक किनारा ये, इसका एक किनारा ये। उसी प्रकार से एक रजिस्टर हमने यहाँ लिया है जिसकी वैल्यू are to है और इसकी पॉइंट के मैं नाम मेंशन कर दे रहा हूँ पी और क्यू। अब इसको हमने क्या किया है, सीरीज कॉम्बिनेशन में, ठीक है ना, S C R I S, series combination में हमने जोड़ दिया है। तो ये जो आपका रजिस्टर होगा इस प्रकार से, ठीक है, इसका ये पॉइंट है आपका, ये बी पॉइंट और ये आपका ए पॉइंट, ठीक है, ये आपका बी पॉइंट और ये आपका ए पॉइंट। इस रेजिस्टेंस का वैल्यू कितना है, आर वन है। अब इसी पॉइंट से हमने क्या कर दिया है, आपका ये रजिस्टर भी जोड़ दिया। क्लियर है, ये आपका क्यू पॉइंट है, यहाँ मैं पी पॉइंट ले लिया हूँ। अब इसकी वैल्यू कितनी आ गई, are to आ गई है, ठीक है। अब यहाँ से मैंने एक बैटरी कनेक्ट कर दिया हूँ, ठीक है, इस बैटरी का नाम मैं ले ले रहा हूँ भी, यानी कि इस बैटरी का जो वोल्टेज है वो कितना है, भी है। ये जो बड़ा सा प्लेट जो दिख रहा है इसे हम क्या कहेंगे, पॉजिटिव प्लेट, और इसे हम क्या कहेंगे, नेगेटिव प्लेट। पॉजिटिव प्लेट कहने का मतलब क्या है, हायर पोटेंशियल, ये सब चीज आपको समझ में आना चाहिए। और नेगेटिव प्लेट को क्या कहेंगे, लोअर पोटेंशियल। कहीं भी दिक्कत है, हिंदी में इसे निम्न विभव और हिंदी में हाई पोटेंशियल को क्या कहेंगे, उच्च विभव, ठीक है।
अभी तक कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। अब आपको ये पता है कि जब आपको मैंने इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर पढ़ाया था तो आपको ये जो पॉजिटिव प्लेट की जब मैंने बात की थी और ये जो नेगेटिव प्लेट की हमने बात की तो इसको हमने कहा था ये हाई पोटेंशियल होता है, ये लो पोटेंशियल होता है। इसमें मैंने आपको डायरेक्शन बतलाया था करंट का और आपको इलेक्ट्रॉन का। क्या आपको याद है? करंट की जो डायरेक्शन होती है वो किधर होती है? High potential to low potential होती है। और जो इलेक्ट्रॉन की डायरेक्शन होती है वो किधर होती है? Low potential to high potential है। मतलब अगर मैं यहाँ पर रिप्रेजेंट करना चाहूँ कि इलेक्ट्रॉन का डायरेक्शन किधर होगा तो इलेक्ट्रॉन का डायरेक्शन किधर है? लो पोटेंशियल से हाई पोटेंशियल की ओर। मतलब क्या? लो पोटेंशियल से हाई पोटेंशियल कहने का मतलब ये कि आपका जो इलेक्ट्रॉन का डायरेक्शन होगा ये आपका लो पोटेंशियल है और ये आपका हाई पोटेंशियल, यानी कि इस साइड से आपका इलेक्ट्रॉन फ्लो करेगा, इस डायरेक्शन में क्या चलेगा? आपका इलेक्ट्रॉन चलेगा। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं करंट का डायरेक्शन तो हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल, यानी कि ये आपका हाई पोटेंशियल है और ये आपका लो पोटेंशियल, यानी कि करंट आपका इस डायरेक्शन से चलेगा, ठीक है ना। ये सब चीज़ें आपको रिकॉल मैं करवा रहा हूँ। ये करंट का डायरेक्शन है और ये आपका इलेक्ट्रॉन का डायरेक्शन है। देखिए ये एकदम फील करना है भाई सर्किट को, ऐसा नहीं कि बस आर इक्विवेलेंट निकाल दिए, जोड़ दिए, माइनस कर दिए, आंसर लिया, वैसे नहीं होगा। चीज़ों को फील करिए। तो अब आपने क्या किया, आपने वायर में, वायर को सीरीज कॉम्बिनेशन में जोड़ा है भाई, है ना। आपने क्या किया है, वायर को सीरीज कॉम्बिनेशन में जोड़ दिया है, करंट का आपने डायरेक्शन देख लिया है और इलेक्ट्रॉन का आपने डायरेक्शन देख लिया। यहां तक क्लियर है। अब सीरीज में जब आपने जोड़ा तो आपने क्या कहा कि सीरीज में जब आपने जोड़ा तो आपने करंट का डायरेक्शन पहले बतलानी, तो करंट का डायरेक्शन क्या होगा आपका, ये करंट का डायरेक्शन होगा, यानी इधर से आपकी क्या आ रही होगी, करंट आ रही होगी, आ रही होगी या नहीं। यानी कि यहाँ पर मैंने माना कि जो पॉजिटिव प्लेट है, जो हायर पोटेंशियल है, यहाँ से कितना करंट निकला है, I current current निकला है। तो देखिए ये I current, इसके पास कितना रास्ता, देखिए यहाँ से ये रास्ता जा रहा है, ठीक है, इस पॉइंट पे यहाँ से दो ब्रांचेस बढ़ जाएगी अगर, ठीक है ना। तो अब आपके पास जो आप यहाँ से I current जो यहाँ से आप फ्लो करवाए थे, अब इस पॉइंट के बाद ये I current क्या होगा, डिवाइड करेगा, यानी कि अगर आई की वैल्यू पाँच एम्पियर है तो इधर से कुछ करंट जाएगा और इधर से भी कुछ करंट जाएगा, क्योंकि इनके पास दो वायर अब मिल गया, दो रास्ता है। तो पांच लोग में से मान के चलते तीन एम्पियर, यानी कि तीन लोग इधर निकल गए, तो इधर कितने लोग आएंगे, दो लोग आएंगे, यानी कि दो एम्पियर आएंगे, ठीक है। ये कंसेप्ट क्लियर है। लेकिन जब आपके पास यहाँ पर आप जब देख रहे हैं कि जो आपको करंट का रास्ता दिख रहा है, इसके पास कहीं भी दो रास्ता मिल ही नहीं रहा, यानी कि इसके पास सिंगल रास्ता, यानी कि जितना करंट निकला है वो उतना ही करंट अभी चलता चला जाए, क्योंकि रास्ता एक ही है, ठीक है, ये रास्ता आपके पास एक ही है। तो आप मुझे ये बताइए आर वन के पास, यानी कि इस आर वन से कितना करंट फ्लो करेगा, तो आप कहेंगे I current flow करेगा, ठीक है।
अब इस I current को फ्लो करने के बाद, इस रजिस्टर को पास करने के बाद यहाँ पर कितना करंट फ्लो करेगा, आई ही, क्योंकि रास्ता एक ही है। Then इस R2 के पास कितना करंट फ्लो करेगा, तो आप देख रहे हैं रास्ता एक ही, तो कितना करंट फ्लो किया, आई ही फ्लो किया है। फिर यहाँ से भी कितना निकलेगा, आई निकलेगा, फिर इसी रास्ते होते हुए आई, यानी कि एक तो ये आपको याद रखना है कि जितना करंट हाई पोटेंशियल से निकलता है उतना ही करंट लो पोटेंशियल मीन, यानी कि जितना निकलेगा, यानी घर से जितने लोग निकले हैं उतने लोग घर में आएंगे, ये तो सिंपल सा बात है। यानी कि पाँच एम्पियर आपसे इधर से निकला है, इस रास्ते तीन एम्पियर चले गए, इस रास्ते दो एम्पियर आएंगे। फाइनली जब ये लोग आएंगे घर की ओर, तो यहाँ से तीन लोग आए और इधर से दो आए, तो कितना आया, पाँच एम्पियर। तो जितना निकलेंगे, ठीक है, उतना ही इन भी करेंगे। अब ये बस चेक कर लेना है कि इनके पास क्या इस प्रकार से दो रास्ते या तीन रास्ते हैं। अब आइए, आखिर इस चीज को इतना बतलाने का मतलब क्या था? मतलब बस यहाँ पर यह था कि जब हम सीरीज कॉम्बिनेशन को पढ़ते हैं सर, ठीक है ना, यानी जब हम श्रेणी क्रम को पढ़ते हैं तो इसका ये सब इंपॉर्टेंट लाइन है, और ये इतना हम डिटेल इसलिए कर रहे हैं, बस सर्किट को जब आप देखेंगे एग्जामिनेशन हॉल में तो पकड़ पाएंगे कि ये सीरीज कॉम्बिनेशन में है या नहीं है। हमने क्या किया, दो रजिस्टर लिया इस प्रकार से, इस दोनों रजिस्टर को हमने क्या किया है, सीरीज कॉम्बिनेशन में जोड़ दिया। अब हमने ये जान लिया सीरीज कॉम्बिनेशन में जोड़ने से क्या होगा। पहले सीरीज कॉम्बिनेशन में कैसे, तो इसके एंड टू एंड वायर के एंड टू एंड वायर से क्या होगा, कनेक्शन होगा। तो पहला चीज की सीरीज कॉम्बिनेशन में क्या होती है, लेंथ इंक्रीज हो जाती है वायर की, ठीक है ना, लेंथ इंक्रीज हो जाती है। सेकंड, ये आपका पॉजिटिव प्लेट, ये आपका नेगेटिव प्लेट, यहाँ से I current flow किया, यहाँ से भी कितना करंट आया आई, और R2 में भी कितना करंट आया आई, और इन भी कितना करेगा तो आई, यानी कि करंट क्या रहा, हर जगह करंट आपकी कांस्टेंट रही, यानी कि हिंदी में कहेंगे धारा जो थी आपकी, ये आपकी नियत थी, ठीक है। तो सीरीज कॉम्बिनेशन में हमेशा पॉइंट याद रखना है कि लेंथ इंक्रीज होगा और जो करंट होती है वो क्या होती है, आपकी कांस्टेंट होती है। अब आइए हम लोग पढ़ेंगे विभव के बारे में, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखिए ये जो आपका पॉजिटिव प्लेट दिख रहा है इसको हम डिनोट कर रहे हैं V1 से, यानी कि इस टोटल बैटरी का मैं यहाँ पर बना रहा हूँ, बहुत ही डिटेल में आपको समझा रहा हूँ। ये आपके पास कोई एक बैटरी है, ठीक है, ये आपका पॉजिटिव प्लेट, ये आपका नेगेटिव प्लेट है। ये आपका टोटल जो वोल्टेज है इस बैटरी के पास कितना है, टोटल वोल्टेज V है। इस पॉजिटिव प्लेट के पास जो वोल्टेज है कितना है, V1 है, और इस नेगेटिव प्लेट के पास वोल्टेज कितना है, V2 है। मैंने जस्ट मान लिया है भाई, मतलब कहने का मतलब ये है कि टोटल इस बैटरी की जो वोल्टेज है कितना है विभव इसकी, तो V है। अब इस पॉजिटिव के पास कितना V1 है और इसके पास कितना V2 है। अब V equals to क्या आप लिख सकते हैं, V1 minus V two, यानी कि जो पोटेंशियल डिफरेंस जो होगा इस बैटरी में, इस V1 को माइनस करेंगे इस V2 से। क्यों माइनस कर रहे हैं V1 से, क्योंकि V क्या प्लस में है, यानी बड़ा है, इसलिए बड़ा से ही हमेशा छोटा घटाएंगे। यानी इस V की मतलब अगर मैं यहाँ पर बात करूँ, यानी कि V voltage का अगर बैटरी लगा हुआ है, इसका हमने मान लिया V1 और इस नेगेटिव प्लेट की मान ली हमने वैल्यू V, तो V equals to क्या आप लिख सकते हैं, V1 minus V two है। यानी कहने का मतलब ये है कि जो बैटरी है लगी हुई इस वायर से, उसका वोल्टेज कितना है V, या फिर आप कहेंगे V1 minus V two, ठीक है।
अब आइए ध्यान से सुनते हैं। अब यहाँ से आपका जो ये पॉजिटिव प्लेट आपका जो कनेक्शन आप जो देख रहे हैं यहाँ पे, इस जो पॉजिटिव प्लेट का कनेक्शन आपको जो दिख रहा है, यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, ये पॉजिटिव प्लेट का कनेक्शन इस प्रकार से आपके इस पॉइंट से जुड़ा हुआ, ठीक है। और इस प्लेट पॉइंट से जुड़ा यानी कि इस पॉइंट पे कितना वोल्टेज आया आएगा, we one आएगा, क्योंकि यहाँ से कितना सप्लाई हो रहा है, we one supply हो रहा है। तो इस पॉइंट पर आपका कितना वोल्टेज आएगा, we one voltage आएगा, ठीक है। अब आइए इस तार का एंड जो आप इस जो आपका R2 जो रजिस्टर है, ये जो एंड है ये किससे कनेक्ट है, V2 से कनेक्ट है, यानी कि इसके पास वोल्टेज कितना आया, V2 आया। कहने का मतलब ये है सीरीज कॉम्बिनेशन में करंट तो कांस्टेंट होता है, ठीक है ना, लेकिन यानी इस रजिस्टर में भी करंट कितना था आपका, आई था, और इस रजिस्टर में भी करंट कितना था, आई था, लेकिन इस रजिस्टर में जो वोल्टेज हमने देखा कितना, V1 देखा, और इस रजिस्टर में हमने वोल्टेज देखा कितना, V2। मतलब ये कि टोटल वोल्टेज तो था भी, ठीक है ना, टोटल जो वोल्टेज है वो कितना है, टोटल वोल्टेज भी है, लेकिन R1 जो रजिस्टर है वहां पर वोल्टेज हमने कितना देखा, V1 देखा, और जो R2 जो रजिस्टर है वहां पर हमने वोल्टेज कितना देखा, V2 देखा। It means क्या कि सीरीज कॉम्बिनेशन में जो आपकी वोल्टेज होती है, यानी कि हिंदी में कहेंगे जो विभव होती है, वो क्या होता है, कांस्टेंट नहीं होता है। तो सबसे बेस्ट तरीका आपको पता करने का यही होगा, कांस्टेंट नहीं रहता यानी कि चेंज होता है, कि सीरीज कॉम्बिनेशन अगर आपको पकड़ना है तो आपको बस ये पकड़ना है कि क्या वहां करंट कांस्टेंट है। करंट कांस्टेंट कहने का बस एक ही मतलब है कि वहां रास्ता एक ही होगा, ठीक है ना, रास्ता एक ही होगा। करंट कांस्टेंट का मतलब रास्ता एक ही होगा, और जब रास्ता एक ही होगा तो जो करंट फ्लो करेगा सभी रजिस्टर से I current he flow करेगा, और इसे हम क्या कहेंगे, सीरीज कॉम्बिनेशन का नाम देंगे। बतलाइए कोई दिक्कत है? ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और है यहाँ पे। यहाँ आपको ये समझ लिया कि जो आपका जो वोल्टेज सप्लाई है, ठीक है ना, हर रजिस्टर पे अपना अलग अलग है। तो अब हमें आपने जो भी वोल्टेज सप्लाई किया है, यानी जो भी वैल्यू आपने जो लगाया था बैटरी से, ठीक है ना, ये V इक्वल्स टू क्या आप लिख सकते हैं, V1 plus V two. मतलब ये कि आपने वोल्टेज मान लेते हैं 10 वोल्ट दिया, ठीक है ना, ये 10 वोल्ट जो वोल्टेज दिया, यहाँ पर अगर 6 वोल्ट गया तो यहाँ पे कितना जाएगा, 4 वोल्ट जाएगा, तभी तो जाकर के टोटल 10 वोल्ट होगा। यानी यहाँ से आपका जो वोल्टेज सप्लाई हुआ मान के चलते ये 6 वोल्ट है, तो यहाँ पर कितना आया होगा, यहाँ पे 4 वोल्ट आया होगा, तब जाकर के आपका टोटल कितना होगा, 10 वोल्ट होगा। क्लियर। अब इसको पूरा फ्रेश फिगर बना रहे हैं, यहाँ से हम सारा पॉइंट जितना भी समझें उसको मैं यहाँ पर आपका लिख रहा हूँ। सबसे पहले सीरीज कॉम्बिनेशन। सीरीज कॉम्बिनेशन कहने का मतलब है दोनों तार का जो एंड टू एंड क्या होगा, कनेक्शन होगा। ये एंड कनेक्शन मैं कर दिया हूँ यहाँ इस प्रकार से, यहाँ नाम दे दे रहा हूँ P का, और ये नाम हो गया आपका Q का, ये हो गया आपका B और ये हो गया आपका ए बी, ये वायर है। ये R1 हो गया रेजिस्टेंस, ये हो गया आपका R2 resistance. इसको हम लोग क्या किए हैं, बैटरी से कनेक्ट कर दिए हैं।
इसको हमने क्या किया, बैटरी से कनेक्ट कर दिया। कितना वोल्टेज सप्लाई किया आपने, भी वोल्टेज सप्लाई किया। ये आपका पॉजिटिव प्लेट, ये नेगेटिव प्लेट है, तो करंट का जो डायरेक्शन है ये आई है, तो यहाँ से कितना करंट फ्लो करेगा, I current flow करेगा, और इस रेजिस्टेंस से भी कितना करंट फ्लो करेगा, I current flow करेगा। तो यहाँ पर मैं पॉइंट लिखते चल रहा हूँ, सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट सीरीज के जो आपके एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है, नोट डाउन करते चलिएगा, बाकी मैं तो लिख के दूंगा ही नोट्स में। पहला पॉइंट इंपॉर्टेंट ये है कि सीरीज कॉम्बिनेशन में आपको क्या होता है, लेंथ जो होगी वायर की वो इंक्रीज हो जाएगी। सेकंड केस का जो इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि जो करंट होगा, यानी कि सबसे बेस्ट तरीका जो रेजिस्टेंस सॉरी जो सीरीज कॉम्बिनेशन को पहचानने का होगा, उसमें हम क्या देखेंगे कि आपका जो करंट है वो करंट कांस्टेंट है या नहीं है। और करंट कांस्टेंट तब रहेगा यानी कि जो आपकी धारा है, ठीक है ना, हिंदी में देखेंगे धारा आपकी क्या है यहाँ पे नियत होती है, और आपकी अगर धारा कांस्टेंट है मतलब ये कि रास्ता कितना होगा यहाँ पर एक ही है, रास्ता एक ही है ना भाई, अभी आपको मैंने डिटेल यहाँ किया है, रास्ता आपका एक ही था, देखिए रास्ता यहाँ एक ही था तो आपका I current flow किया पाँच एम्पियर, लेकिन इसको दो रास्ता मिल गया तो करंट आपका डिवाइड हो गया। तो सीरीज के केस में तो भाई क्या है, रास्ता तो एक ही होगा, ठीक है ना, ये आप जो रास्ता देख रहे हैं इस प्रकार से, तो रास्ता एक है तो करंट भी क्या होगा, कांस्टेंट होगा। सीरीज कॉम्बिनेशन में अभी मैंने आपको बतलाया है कि करंट क्या होती है, कांस्टेंट होती है। नेक्स्ट हमने आपको बतलाया वोल्टेज के बारे में, यानी कि विभव के बारे में। तो विभव क्या होता है, विभव आपका नियत नहीं होता, यानी कि कांस्टेंट क्या होता है, नहीं होता है, कांस्टेंट नहीं होता। ये आपको मैंने दिखलाया है कि यहाँ पर अगर आपका V है और मैंने पॉजिटिव प्लेट की वैल्यू V1 लिया हूँ और नेगेटिव प्लेट की वैल्यू V2 लिया हूँ, तो ये आपका पॉजिटिव प्लेट से कनेक्ट है, तो इस एंड पे कितना वोल्टेज आएगा, V1 voltage आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर कितना वोल्टेज आएगा, V1 आएगा। ये V2 आपका कनेक्ट है इस तार का सेकेंड रजिस्टर के एंड से, तो यहाँ पर कितना वोल्टेज आएगा, V2 आएगा। मतलब ये कि अगर टोटल वोल्टेज 10 वोल्ट है तो यहाँ अगर 6 वोल्ट आएगा तो यहाँ सिंपल सी बात है 4 वोल्ट आएगा, यहाँ 5 वोल्ट आएगा तो यहाँ पर भी 5 वोल्ट आएगा, मतलब एडिशन कितना आना चाहिए, 10 वोल्ट का आना चाहिए। यहाँ 3 वोल्ट आएगा तो यहाँ पर 7 वोल्ट आएगा, ठीक है। ये तीन पॉइंट आपको सबसे इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। अब आपसे पूछा जाता है आर इक्विवेलेंट बतलाइए, ठीक है ना, सीरीज कॉम्बिनेशन में आपसे पूछा जाता है आर इक्विवेलेंट यानी कि समतुल्य प्रतिरोध कितना होगा, ठीक है ना, समतुल्य प्रतिरोध कितना होगा इसे हमें बतलाइए। देखिए जब सीरीज कॉम्बिनेशन के हम लोग बात करेंगे, आर इक्विवेलेंट निकालने का जो तरीका होता है, आर इक्विवेलेंट मतलब समझ रहे हैं, आर इक्विवेलेंट यानी समतुल्य, यानी कि ये जो टोटल वायर है ये आपका, इस वायर में दो रजिस्टर है, एक R1 है और एक R2, यानी आर रेजिस्टेंस R1 है और रेजिस्टेंस R2 है। तो जब आपने इसको सीरीज कंबाइन में कर दिया है, सीरीज में आपने इसको जोड़ दिया है, तो टोटल अब इस वायर की रेजिस्टेंस वैल्यू कितनी है, आर इक्विवेलेंट कितनी है, तो याद रखिएगा उसे हम क्या करेंगे, हमेशा ही ऐड कर देते हैं, R1 plus R2 कर देते हैं। तो ये एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ नोट डाउन कर लीजिएगा, जो आर इक्विवेलेंट हम लोग निकालते हैं इसमें कैसे करते हैं, R1 plus R2 करेंगे, मतलब जितना भी रेजिस्टेंस वैल्यू होगा उसको हम लोग क्या करेंगे, ऐड ऑन कर देंगे, ठीक है। मैं फिर से रिकॉल कर रहा हूँ, सीरीज कॉम्बिनेशन में आपकी जो लेंथ होती है वो क्या होती है, वो इंक्रीज होती है। करंट आपका कांस्टेंट होता है, धारा नियत रहेगा, धारा नियत रहने का मतलब रास्ता एक ही होगा। वोल्टेज क्या होगी आपकी, वो आपकी कांस्टेंट नहीं होगी, यानी कि चेंज होगी। और जो आर इक्विवेलेंट हम लोग निकालेंगे वो कैसे निकालेंगे, R one plus R two करके। क्लियर है भाई? आर इक्विवेलेंट कहने का मतलब क्या है कि ये जो आपका रेजिस्टेंस आर वन था और ये आपका रेजिस्टेंस are to था इस वायर को, जब हमने इसको सीरीज में इस प्रकार से जोड़ दिया तो अब जोड़ देने के बाद इस टोटल वायर का आर इक्विवेलेंट क्या है, मतलब अगर मैं इसका फिगर बनाऊं, ठीक है, एक मिनट देखिएगा, इसका जो आर इक्विवेलेंट का जो आप फिगर देखेंगे, यानी इसको अब हमने जोड़ दिया इस प्रकार से बैटरी से, ये सीरीज कॉम्बिनेशन हो गया, ठीक है। तो अब इस वायर को, ये वायर आपका सीरीज में जुड़ गया है, तो इसका आर इक्विवेलेंट यानी कि इसका फिगर हम इस प्रकार से बनाएंगे। ये हो गया इसका फाइनल फिगर, यानी ये हो गया आपका आर इक्विवेलेंट, ठीक है। और आर इक्विवेलेंट कितना होगा, R one plus R two. अब इसका एक एग्जाम्पल हम आपको देते हैं, जैसे कि आपके पास एक रेजिस्टेंस है, ठीक है, ये आपका रेजिस्टेंस है जिसको हमने बैटरी से कनेक्ट कर दिया है, ये आपका टू ओम है और ये आपका थ्री ओम है, ठीक है। ये आपका we voltage से कनेक्ट किया गया और आपसे पूछा गया आर इक्विवेलेंट बतलाइए, ठीक है। आर इक्विवेलेंट बतलाने का मतलब ये है कि आपका इसका फिगर पहले बतलाइए, फिगर समझना जरूरी है। तो आप इसका फिगर बनाएंगे इस प्रकार से, यानी ये जो वायर है, ठीक है, ये जो वायर है इसका एक एंड ये हो गया और इस वायर का एक एंड ये और एक एंड ये, यानी कि दोनों को जब हम सीरीज में जोड़ देंगे इस प्रकार से आप जोड़ दिए तो इसका रेजिस्टेंस क्या होगा, टोटल रेजिस्टेंस यानी कि ये कितना हो जाएगा, पाँच ओम हो जाएगा। कैसे, तो आर इक्विवेलेंट सीरीज कॉम्बिनेशन हम लोग क्या करते हैं, R one plus R two कर देते हैं। क्लियर हो गया। अब दूसरा चीज आइए, अगर if if resistance की वैल्यू, अच्छा एक पॉइंट ये भी आपको याद रखना है, इसको समझने से पहले अब एक चीज यहां पर पॉइंट है, मैं यहां पर पॉइंट करिएगा। देखिए यहां पर आपको क्या देखने को मिल रहा है, जो आपका आर इक्विवेलेंट आया कितना आया, पांच ओम आया, ठीक है। यानी जो टोटल रेजिस्टेंस आया, ये जो टोटल रेजिस्टेंस आप देख रहे हैं वायर की आफ्टर कॉम्बिनेशन, किसकी, सीरीज कॉम्बिनेशन के बाद, यानी कि श्रेणी क्रम के बाद जो आपको रेजिस्टेंस वैल्यू मिलती है, जो आपका रजिस्टर वन था यानी कि आर वन था और जो are to था उससे ज़्यादा ही होगा। यानी कि आपका जो आर इक्विवेलेंट वैल्यू आया कितना आया, फाइव ओम आया। आर वन कितना था आपका, टू ओम था, और are to कितना था तो थ्री ओम। तो आप यहाँ से देख सकते हैं जो आर इक्विवेलेंट की जो वैल्यू आती है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लाइन है, ये स्टेटमेंट में आपको पूछेगा। आर इक्विवेलेंट यानी कि समतुल्य प्रतिरोध की जो वैल्यू होगी वो आर वन से भी ज़्यादा होगी और आर इक्विवेलेंट की वैल्यू are to से भी ज़्यादा होगी। ये कब, सीरीज कॉम्बिनेशन में, ठीक है। एक एग्जांपल और हम आपको दिखला देते हैं, जैसे कि एक आपका ये वायर है, ठीक है, जिसकी रेजिस्टेंस वैल्यू 50 ओम है, ठीक है, ये हो गया। इसी के साथ हम इसको सीरीज कॉम्बिनेशन में यहाँ से जोड़ दे रहे हैं एक वायर और जिसकी रेजिस्टेंस वैल्यू 10 ओम है, ठीक है। अब इसको हमने एक बैटरी से कनेक्ट कर दिया है और अब आपको पूछा जा रहा है आर इक्विवेलेंट, ठीक है।
अब आर इक्विवेलेंट में आपको चार ऑप्शन मिलेगा, ए बी सी और डी। अब इसको थोड़ा सा अगर टिपिकल किया जाए और सेकेंडों में देखिए क्वेश्चन टिपिकल करेंगे और आपको सेकेंड में भी बनाना है तो उसके लिए क्या किया जाएगा, जैसे कि यहाँ पर आपको दे दिया जाएगा एक ओम और यहाँ दे दिया जाएगा आपको टू ओम, ठीक है। अब इस केस में आपको बोला जा सकता है क्या कि आर इक्विवेलेंट बतलाइए। तो हमें पता है जो आर इक्विवेलेंट आएगा, क्योंकि ये कैसा कॉम्बिनेशन, ये आपका सीरीज कॉम्बिनेशन है, तो सीरीज कॉम्बिनेशन में जो आर इक्विवेलेंट आएगी वो एक से भी ज़्यादा होगा और दो से भी ज़्यादा, यानी कि ऑप्शन में कहीं 1.5 है, ऑप्शन में कहीं आपकी 1.1 है, ठीक है, ऑप्शन में कहीं 0.5 है, तो ये ऑप्शन गलत हो जाएगा, ये भी ऑप्शन आपके गलत है और ये भी ऑप्शन आपके गलत है। कहने का मतलब ये कि जो अंतिम ऑप्शन होगा जो वन से भी ज़्यादा होगा और टू से भी ज़्यादा होगा, यानी कि यहाँ मान के चलते थ्री ओम, मान के क्या, क्योंकि आर इक्विवेलेंट जो हम निकालेंगे R one plus R two करके वन प्लस टू ये हो गया आपका थ्री ओम, ठीक है। तो ऑप्शन यहाँ पर डायरेक्ट एलिमिनेट कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर आपको पॉइंट में दे दिया जाएगा, मान लेते हैं वन पॉइंट फाइव सेवन, ठीक है, और यहाँ पे दे दिया गया आपको मान लेते हैं टू पॉइंट फाइव सेवन। अब आपको ऑप्शन इस प्रकार से दिया रहेगा वन पॉइंट सिक्स टू, ठीक है ना, वन पॉइंट सिक्स टू। अभी तो कैलकुलेशन नहीं करने बैठना, मतलब ये कि अगर आपको इस प्रकार से आपको अगर रेजिस्टेंस की वैल्यू दे दे थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड करके इस प्रकार से 2.457 ओम है इसकी वैल्यू, इसकी वैल्यू है 3.457, ठीक है। तो आर इक्विवेलेंट हमें निकला निकल आ, निकलवाना है, ठीक है। ऑप्शन ए हो गया, ये ऑप्शन बी हो गया, ये ऑप्शन सी हो गया, ये ऑप्शन डी हो गया। अब यहाँ पर वैल्यू मान लेते देते हैं 2.5 है, यहाँ पर वैल्यू दे दे रहे हैं आपका 3.11 है, यहाँ मान ले मैं वैल्यू दे दे रहा हूँ 2.99 ओम दे दे रहा हूँ, और यहाँ पर मैं देख दे रहा हूँ जो डी की जो वैल्यू होगी वो ग्रेटर देन 3.457 से ग्रेटर होगी, ठीक है ना, ग्रेटर ऐसे लिखा हुआ रहेगा। तो आपको आर इक्विवेलेंट निकालना, ये कौन सा कॉम्बिनेशन, सीरीज कॉम्बिनेशन है, तो इससे भी ज़्यादा होगा, इससे भी ज़्यादा होगा, क्योंकि हम लोग इसको क्या करते हैं, ऐड करते हैं। तो देखिए 2.5 इससे कम है तो ये होगा नहीं, 3.11 इससे कम है ये होगा नहीं, ठीक है। इसके बाद 2.99 इससे ही से कम है तो ये भी होगा नहीं, होगा तो क्या, इससे भी ज़्यादा, इससे भी ज़्यादा, मतलब 3.457 से ज़्यादा ही होगा, यानी कि ऑप्शन डी सही होगा। देखिए ऐसे भी आपसे एग्जाम में सवाल पूछ सकता है। अब अंतिम सीरीज को खत्म करेंगे लास्ट कंसेप्ट के बाद, इसके बाद हम लोग पैरेलल कॉम्बिनेशन को स्टार्ट करेंगे, ठीक है। अब अंतिम क्या आपका जो कंसेप्ट बच रहा है सीरीज कॉम्बिनेशन में, हमें यह बतलाना है कि हाँ, जैसे कि मैं आपके पास एक ये ले रहा हूँ, ठीक है, मैं आपके पास एक फिगर बना रहा हूँ सर्किट का, ये आपका एक रजिस्टेंस है, इसके बाद एक और मैंने ऐड कर दिया, इस प्रकार से और ऐड कर दिया, इस प्रकार से एक और ऐड कर दिया, इस प्रकार से मैंने एक और ऐड कर दिया है, और एक और ऐड कर दिया, और एक और ऐड कर दिया, ठीक है।
ये हो गया आपको, और एक बैटरी से मैंने कनेक्ट कर दिया वैल्यू भाई। अब यहाँ मैंने वैल्यू ले लिया, ये 2.5 ओम है, ठीक है, ये 2.5 ओम है, ये भी अपना 2.5 ओम है, ये भी अपना 2.5 ओम का रजिस्टेंस है, ये भी अपना 2.5 ओम का रजिस्टेंस है, ये भी अपना 2.5 ओम का है, ये भी अपना 2.5 ओम का है, ये भी अपना 2.5 ओम का रजिस्टेंस है। सबसे पहले चेक करेंगे कि ये कौन सा कॉम्बिनेशन है। तो भाई ये सीरीज कॉम्बिनेशन है, क्योंकि ये एक वायर का ये एंड था, एक ही एंड ये था। अब इस वायर का ये एंड दोनों को देखिए एंड एंड से कनेक्ट किए हैं, यहाँ से यहाँ कनेक्ट हुआ है, फिर इसका भी एक एंड है तो ये एंड से एंड कनेक्ट हुआ, ये एंड से एंड कनेक्ट हुआ है, यहाँ पर भी एंड से एंड कनेक्ट है, यहाँ भी एंड से कनेक्ट और यहाँ भी एंड से कनेक्ट है। तो ये कैसा कॉम्बिनेशन हो गया, ये आपका सीरीज कॉम्बिनेशन हो गया। और ऐसे भी देखिए लेंथ क्या हो गया, इंक्रीज हो गया। या फिर आप ऐसे देखिए कि करंट हम चेक करेंगे, ठीक है ना, सबसे बेस्ट तरीका करंट का। तो ये कौन सा प्लेट है, पॉजिटिव प्लेट है, ये नेगेटिव प्लेट है। तो करंट किधर से निकलेगी, करंट इधर से निकलेगी नहीं, करंट कैसे निकलता है, हाई टू लो की ओर फ्लो करता है। ये आपको मैंने बहुत अच्छे से समझाया। तो करंट का जो डायरेक्शन होगा, वो करंट का डायरेक्शन क्या होगा आपका, इस डायरेक्शन से आपका करंट निकलेगा, इस डायरेक्शन से होते हुए करंट आते जाएगा। अब हमें ये देखना है कि हर रेजिस्टेंस में आई ही करंट फ्लो कर रहा है या चेंज हो रहा है। तो ये करंट I आया, यहाँ पर भी आपका आई आएगा, यहाँ पर भी कितना आएगा, आई ही आएगा, यहाँ भी आई मिला, यहाँ पर भी कितना आई ही मिल रहा है, यहाँ भी आपको आई ही देखने को मिल रहा है, यहाँ भी आई ही मिल रहा है। एंड then ये आई जितना गया था उतना ही इंटर भी कर जाएगा। यानी करंट देखिए हर रेजिस्टेंस में, यानी हर रजिस्टर में आपकी क्या है, करंट आपकी कांस्टेंट आ रही है, ठीक है ना। यानी यहाँ से प्रूव कर दिया मैंने आपको क्या, कि ये आपका सीरीज कॉम्बिनेशन है। क्लियर हो गया भाई। चलिए अब इसकी रेजिस्टेंस वैल्यू हमें निकालनी है। तो रेजिस्टेंस वैल्यू की जब हम बात करेंगे तो आर इक्विवेलेंट कैसे निकालते हैं सीरीज कॉम्बिनेशन में, जो आपकी रेजिस्टेंस है उसको हम लोग क्या करेंगे, ऐड कर देंगे। क्या कर देंगे हम लोग, उसको ऐड कर देंगे। तो टोटल कितना है, one two three four five six and then seven, यानी टोटल सात रेजिस्टेंस को हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग जोड़ देंगे। तो ये 2.5 ओम हो गया, ये आपका 2.5 हो गया, ये आपका 2.5 हो गया, ये आपका 2.5, ये भी आपका 2.5, ये 2.5, ये भी 2.5, यानी 1 2 3 4 5 6 7, ठीक है। ये हो गया आपका 5, ये हो गया आपका 5, ये हो गया आपका 5, 5 10 15 2, यानी कि टोटल वैल्यू आ गई 17.5 ओम। तो देखिए आर इक्विवेलेंट की जो वैल्यू आई वो कितना आई, 2.5 ओम, 2.5 ओम, कहीं भी देखिए उससे क्या है, ज़्यादा ही है। लेकिन अब ये बतलाने के लिए मैंने ये क्वेश्चन नहीं लिया, मैंने ये क्वेश्चन इसीलिए लिया कि जब भी, ठीक है ना, यहाँ मैं लिख रहा हूँ, इसको पहले हटा देता हूँ, ठीक है, कि जब भी आपको ऐसे कई रजिस्टेंस मिल जाएगी, और यहाँ तो मैंने 2.5 इजी नंबर ले लिया, अगर यहाँ पर आपको इस प्रकार से रजिस्टेंस का वैल्यू अगर आपको दिया हुआ रहता, मान के चलते हैं कि यहाँ पर अगर आपको रजिस्टेंस की वैल्यू इस प्रकार से दी हुई रहती, 2.5 ओम की जगह आपको दी हुई रहती 2.912, ठीक है, यहाँ पर भी आपको 912, इस प्रकार से इसका रेजिस्टेंस वैल्यू, इसका रेजिस्टेंस वैल्यू, इसका रेजिस्टेंस वैल्यू 2.912 दिया हुआ रहता, तो आप, आपको जोड़ने में दिक्कत है। लेकिन जब भी if resistance value क्या हो, अगर इक्वल होगी, ठीक है ना, ये कौन सा केस की बात कर रहे हैं हम लोग, सीरीज के केस की बात कर रहे हैं, हमेशा याद रखिएगा श्रेणी क्रम की बात कर रहे हैं। अगर आर की वैल्यू इक्वल होगी, ठीक है ना, देखिए यहाँ पर 2.5 ओम, यहाँ भी 2.5 ओम, यहाँ भी 2.5, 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 तो अगर आर की वैल्यू इक्वल होगी, ठीक है ना, अगर आर की वैल्यू इक्वल होगी तो आप आर इक्विवेलेंट कैसे निकालेंगे सीरीज केस में, तो आपको एन करना है, एन को जो आर की वैल्यू है उससे मल्टीप्लाई कर देना। अब ये एन क्या है, एन है कि जितना आपने रेजिस्टेंस लिया, कितना हमने लिया रेजिस्टेंस, 1 2 3 4 5 6 7, यानी टोटल हमने 7 रेजिस्टेंस लिया है। और आर की वैल्यू कितनी है, 2.5 ओम, यहाँ भी 2 पॉइंट, यानी सबका आर इक्वल है तो कितना है 2.5। डायरेक्ट यहाँ से आप निकालेंगे, उतना जोड़ना नहीं है। तो इसको आप जब सॉल्व करेंगे तो 25 चौके 100, 25 पच्चीस एक सौ पच्चीस, छक्के एक सौ पचास, पच्चीस सत्ते एक सौ पचहत्तर, ठीक है, बाय 17.5 ओम, ठीक है, ये हो जाएगा इसका आंसर। अब यहाँ पर अब देखिए, यहाँ पर काफ़ी हेल्प मिलेगा आर इक्विवेलेंट निकालने के लिए। क्यों? क्योंकि टोटल रेजिस्टेंस कितना है, 1 2 3 4, टोटल 7 है, तो 7 लिखेंगे। अब मल्टीप्लाई कर देंगे 2.912 से डायरेक्ट ही, ठीक है, सात दूनी चौदह, सात एकम सात एक आठ, सात नौ तिरसठ, तीन छः, सात दूनी चौदह, छः बीस ओम। तो ये डायरेक्ट आप बनाएंगे, यानी कि आप यहाँ पर ये आपको मैं यहीं पर मैं मेंशन कर दे रहा हूँ इसी पॉइंट पे, यहाँ पर सीरीज के केस में एक तो आपको लेंथ इंक्रीज होगा, करंट कांस्टेंट होगा, वोल्टेज चेंज होगा, R equivalent R one plus R two होगा। एंड then next point आपको याद रखना है, if R one R two R three अगर इक्वल रहेगा, आर हो गया, ठीक है ना, रेजिस्टेंस वैल्यू अगर इक्वल रहेगा तो आपकी आर इक्विवेलेंट कैसे निकलेगी, तो एन इंटू are करके आप रेजिस्टेंस इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालेंगे। सेकेंड, जो आर इक्विवेलेंट की जो वैल्यू होगी वो क्या होगी, हमेशा ही ग्रेटर देन होगी जो भी आपके पास रेजिस्टेंस वैल्यू होगा, ठीक है, क्लियर है भाई। तो ये पूरा का पूरा आपका सीरीज कॉम्बिनेशन का कंसेप्ट था। सीरीज में यहाँ से अब आपके बाहर नहीं आएंगे। अब जैसे एक और मैं आपका क्वेश्चन ले लेता हूँ जिससे आपको चीज़ें और क्लैरिटी थोड़ी मिल जाएगी कि जो जो चीज़ें आपने पढ़ा है। जैसे कि आपको क्वेश्चन बोल देगा टोटल 40 रजिस्टर है, ठीक है ना, टोटल 40 रजिस्टर है आपके पास, और ईच रजिस्टर की यानी कि प्रत्येक प्रतिरोध की जो वैल्यू होगी, ठीक है, वो वैल्यू अगर हम लेके चलते हैं मान के 5 ओम है, तो हमें समतुल्य प्रतिरोध बतलाएं, ठीक है, हमें समतुल्य प्रतिरोध बतलाएं, यानी कि इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आपसे पूछा जा रहा है, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस की वैल्यू बतलाइए कब। और ये कॉम्बिनेशन कैसा कॉम्बिनेशन है, तो ये सीरीज कॉम्बिनेशन है। ये कैसा कॉम्बिनेशन है, तो ये आपका सीरीज कॉम्बिनेशन है। कहने का मतलब ये आपका श्रेणी क्रम का कॉम्बिनेशन है। तो कुछ भी नहीं, 40 रजिस्टर है, एन की वैल्यू 40 हो गई, ठीक है। प्रत्येक रजिस्टर की वैल्यू कितनी है, आर की वैल्यू 25, 5 ओम है। तो आर इक्विवेलेंट हम लोग कैसे निकालते हैं सीरीज केस में, total N into R, N की वैल्यू 40 गुना आर, चार पचे बीस, दो सौ ओम, इसका उत्तर हो जाएगा, ठीक है। अब ये जो आपने लिखा है इसको हम आपको प्रूव कर दे रहे हैं, बस तुरंत प्रूव हो जाएगा। जैसे कि ये आपकी आ, मैं बना दे रहा हूँ डॉट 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 इस प्रकार से एन रजिस्टर है, यहाँ पे एक बैटरी मैंने कनेक्ट कर दिया। चलिए भाई, ये हो गया आपका आर वन हो गया, ये हो गया are to हो गया, ये आपका आर थ्री हो गया, ये आर फोर हो गया, एक रजिस्टेंस ये आपका आर एन, यानी टोटल कितना रजिस्टेंस है, टोटल एन रजिस्टेंस हमने लगवाया है, ठीक है ना, टोटल एन रजिस्टेंस हमने लगवाया है। और ईच रजिस्टेंस की वैल्यू कितनी है, आर है। मतलब ये कि आर वन की वैल्यू, are to की वैल्यू, आर थ्री की वैल्यू, आर फोर की value, dot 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 R N की वैल्यू कितनी है, आर है। और ये कैसा कॉम्बिनेशन है, तो ये आपका सीरीज कॉम्बिनेशन है, ठीक है, सीरीज कॉम्बिनेशन है। तो आर इक्विवेलेंट क्या आएगा आपका, आर इक्विवेलेंट कितना आएगा आपका, सीरीज कॉम्बिनेशन है, रेजिस्टेंस इक्वल है, तो टोटल कितना रेजिस्टेंस है, एन, आर क्या है आपका रेजिस्टेंस वैल्यू आर है। तो ये हो गया आपका प्रूव हो गया, कैसे निकालेंगे, ठीक है, कि अगर आपका रेजिस्टेंस वैल्यू, ठीक है ना, इक्वल है, समान है, कांस्टेंट है, ठीक है, और ये कैसा कॉम्बिनेशन होगा, अगर सीरीज कॉम्बिनेशन होगा तो जितना रेजिस्टेंस है, कितना रेजिस्टेंस है, तो टोटल एन रेजिस्टेंस है, उस एन से क्या करेंगे, उस एन से उतना रेजिस्टेंस को मल्टीप्लाई कर देंगे, काम खत्म हो जाएगा, ठीक है भाई, क्लियर है। अब एक और सिंपल सा एग्जांपल, इस प्रकार से मैं तीन रेजिस्टेंस ले रहा हूँ और इस प्रकार से बैटरी कनेक्ट कर दिया, ये 20 ओम, ये भी 20 ओम, ये भी 20 ओम। तो क्या करेंगे, कुछ नहीं, एन इंटू are कर देंगे, आर इक्विवेलेंट यानी कि तीन गुना बीस यानी कि साठ ओम, इसका सही उत्तर हो जाएगा। समझ में आया कि नहीं आया, बतलाइए। आपका पूरा सीरीज कॉम्बिनेशन का कंसेप्ट खत्म है। देखिए ये सीरीज कॉम्बिनेशन में जो आपको मैंने बतलाया बहुत बार आपने पढ़ा, लेकिन मेन चीज आपको ये याद रखना है कि सीरीज कॉम्बिनेशन में जो आपका करंट होता है, ये करंट क्या होती है आपकी, कांस्टेंट होती है। कहने का मतलब जो आपकी धारा होती है ये नियत होती है और ये कांस्टेंट है। अगर करंट, it means जो रास्ता है वो एक ही ही होगा यहाँ पे, क्योंकि देखिए ये कंसेप्ट इतना इंपॉर्टेंट है, रास्ता एक ही होना। देखिए आपको ऐसे आपको सर्किट मिलेंगे इस प्रकार से, ठीक है ना, अब यहाँ पर फंस जाइएगा अगर ये कंसेप्ट याद नहीं, यहाँ से करंट इन कर रहा है और आपको बोल दिया जाएगा यहाँ से करंट बाहर आ रहा है, ठीक है। तो आप हमें इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस बतलाइए, ये पॉइंट हो गया ए और ये पॉइंट हो गया बी, तो इस केस में आप फंस जाइएगा। अब आप क्या करेंगे, यहाँ पे आप इसको मैं बतलाता हूँ फिर भी अभी, हालांकि पैरेलल कॉम्बिनेशन अभी हम लोग पढ़ना बाकी है, नेक्स्ट क्लास में वही पढ़ेंगे, फिर भी कोई बात नहीं, चलिए अभी आप बना पा रहे होंगे तब भी। देखिए ये पॉइंट है, यहाँ से करंट इन कर रहा था, मान के चलते हैं हम लोग I current इन करा रहे हैं और यहाँ पे आपको इस पॉइंट पे पूछा बी पॉइंट, यानी कि आपको आर इक्विवेलेंट निकालना है इसका। तो मैं यहाँ से करंट इन कर रहा हूँ, ठीक है, यहाँ से करंट आया। अब हमें ये बतलाइएगा जो ये I current आ रहा है यहाँ पर इसको क्या हुआ, एक नोड मिल गया, यानी कि यहाँ से दो आपको क्या मिल गया, ब्रांच मिल गया, यानी एक रास्ता इधर जाने को मिल रहा है, एक रास्ता इधर मिल रहा है। तो इधर हम मान के चलते हैं आई टू करंट आया है, इधर आपका I one current आया, ठीक है, यानी I equals to क्या होगा आपका, I one plus I two ही होगा। ये क्या मतलब कि अगर आपने यहाँ से करंट आपने फ्लो करवाया पाँच एम्पियर, पाँच एम्पियर फ्लो कराया, तो इधर मान के चलते हम लोग दो एम्पियर गया तो आई टू में कितना जाएगा, तीन जाएगा, तो इसको जोड़ करेंगे तो कितना टोटल करंट के बराबर ही आएगा। वही मैंने लिखा कि ये ऊपर साइड I one गया है और इस साइड I to चला गया, ठीक है। अब ये I one यहाँ से होते हुए इस प्रकार से, यानी इस रेजिस्टेंस से कितना करंट फ्लो किया आपका, I one flow किया है। अब यहाँ से फ्लो किया तो इस रेजिस्टेंस से कितना करंट फ्लो किया है, आई टू करंट फ्लो किया है। तो अगर इन दोनों के बीच पूछा जाएगा तो कैसा कॉम्बिनेशन है, सीरीज कॉम्बिनेशन नहीं, क्योंकि देखिए करंट इस रेजिस्टेंस से I one जा रहा है और इस रेजिस्टेंस से आई टू जा रहा है, इसलिए यहाँ पे सीरीज कॉम्बिनेशन नहीं होगा, ठीक है ना, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। अब आगे चलते हैं हम लोग, अब आगे हम लोग चलेंगे, ये करंट I one आगे बढ़ेगा यहाँ पे, अभी इस रेजिस्टेंस से कितना करंट फ्लो करेगा तो I one current flow करेगा, ठीक है। अब यहाँ पे आइए, ये यहाँ पे खत्म हो गया करंट I one यहाँ पे आया, ठीक है। अब यहाँ से आपका आई टू, ये आई टू जो है ये आपका आगे बढ़ेगा, इस रेजिस्टेंस आई टू गया, यहाँ से आपका आई टू होते हुए इस रेजिस्टेंस के पास कितना करंट आएगा, आई टू आएगा। और then इस पॉइंट पे यहाँ पे दोनों मिल गया है, यानी कि इस आई टू दो एम्पियर और ये आई टू तीन एम्पियर मिल के इधर से बाहर कितना निकल गया टोटल आई, यानी कि पाँच एम्पियर। समझ में आया? यानी कि ये दोनों अब कैसा, ये जो दोनों रेजिस्टेंस है इसके बीच में कैसा कॉम्बिनेशन है, तो आप कहेंगे इन दोनों के बीच तो सीरीज कॉम्बिनेशन। क्यों? क्योंकि देखिए इसके पास भी I one current गया है और इसके पास भी I one current गया। अब इन दोनों के बीच में कैसा कॉम्बिनेशन है तो सीरीज कॉम्बिनेशन। क्यों? क्योंकि देखिए इसके पास आई टू गया है इस रेजिस्टेंस के पास, और इस रेजिस्टेंस के पास भी अगर आप देखेंगे तो आपका आई टू करंट ही गया, तो ये दोनों के बीच में कैसा कॉम्बिनेशन है तो सीरीज कॉम्बिनेशन है। तो अगर मैं इसको बनाऊं इस फिगर को, इसके अब फाइनल फिगर पे बनाऊं तो इन दोनों को मैं रेजिस्टेंस में जोड़, मतलब सीरीज में जोड़ूंगा, तो यानी कि इस प्रकार से, इस प्रकार से मैंने जोड़ दिया। मान लेते हैं इस रेजिस्टेंस का वैल्यू आर वन है और इसकी वैल्यू are to है, तो ये हो गया आपका आर वन और ये हो गया आपका are to. Then अब इसका वैल्यू मैं मान के चलता हूँ आर थ्री है और इसका वैल्यू मैं मान के चलता हूँ आर फोर है। तो इसको अब हम क्या करेंगे, इस प्रकार से सीरीज में इन दोनों को भी, इन दोनों क्या है, ये दोनों तो सीरीज में, तो इन दोनों को हम लोग सीरीज में जोड़ दिए आर थ्री और आर फोर को, ठीक है।
ये पॉइंट हो गया आपका ए पॉइंट हो गया और ये पॉइंट हो गया आपका बी पॉइंट। अब बतलाइएगा हमें तो ये क्या हो गया, सीरीज में है तो इसको आप ऐसे भी बना सकते हैं फाइनल इस प्रकार से R three plus R four का ये आप ऐड कर देंगे जो भी वैल्यू होगा, और यहाँ पर R one plus R two को जोड़ देंगे। लेकिन अब जो आपका ये आई आया यहाँ से, यहाँ से आई वन गया है और यहाँ से आई टू गया, ठीक है, और फिर फाइनल यहाँ से आई वन आएगा और यहाँ से आई टू मिलकर आपका आई निकल जाएगा। अब ये दोनों में कैसा है, यहाँ पर तो आपका आई वन करंट गया है और यहाँ पर कितना करंट आया है आपका आई टू गया, तो ये दोनों तो अब सीरीज में नहीं है, तो कौन सा कॉम्बिनेशन होगा, पैरेलल। अब उसको कैसे बनाएंगे कल सीखेंगे। तो देखिए ये आपका सर्किट है ना, सेकेंडों में बनने वाला सर्किट है, तो आप इसे तब बना पाइएगा जब सीरीज को अच्छे से समझेंगे, पैरेलल को अच्छे से समझेंगे। तो सीरीज को आपने समझा कैसे है और कैसे अप्लाई करेंगे, ये मैंने आपको एक एग्जाम्पल दे दिया। पैरेलल समझ जाएंगे तो उसको दोनों को आप कंबाइन करके अब आप इसके सही उत्तर तक आप पहुंच जाइएगा। समझ में आया? तो क्वेश्चन का वेराइटीज बहुत होंगे, बहुत तरीके से क्वेश्चन पूछा जाएगा, बट सीरीज का जो आपका मेन जो हमने आत्मा रख दिया है यहाँ पे आपको, इस आत्मा को याद रखिएगा, हमेशा ही पॉइंट याद रखना है कि सीरीज केस में सबसे पहले क्या होगा, एंड टू एंड कनेक्शन होगा, यानी कि एक तार के एंड से हम लोग दूसरे तार के एंड को जोड़ देते हैं, जिसके कारण सबसे पहला पॉइंट लेंथ इंक्रीज हो जाता है। दूसरा पॉइंट, जो आपकी करंट होगी कांस्टेंट होगी और रास्ता एक होगा, वोल्टेज कांस्टेंट नहीं होता है, R equivalent R one plus R two होता है, और आर की वैल्यू अगर सेम होगी तो एन इंटू आर इक्विवेलेंट करके निकालेंगे, और जो आर इक्विवेलेंट की वैल्यू आएगी वो प्रत्येक रेजिस्टेंस की वैल्यू से क्या होगी, ग्रेटर देन होगी। क्लियर है? इतना आपको पॉइंट याद रखना था। कल मिलेंगे पैरेलल समानांतर श्रेणी के समानांतर क्रम के साथ, पैरेलल कॉम्बिनेशन के साथ। उसके बाद एक क्लास में पूरा सर्किट सॉल्व कर देंगे, फिर किरचॉफ्स लॉ को पढ़ना है, व्हीटस्टोन ब्रिज भी कंसेप्ट समझते हुए, फिर हम लोग मैग्नेटिक इफेक्ट में सब कुछ देख लेंगे, हीटिंग इफेक्ट वगैरह जितना भी है, केमिकल इफेक्ट वगैरह सब कुछ देखते हुए इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर दी एंड करेंगे। मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।